आज जो घर हम वीडियो में देखेंगे वो 801 square feet वाला घर है, जिस घर का फेसिंग ईस्ट फेस है। अब ये जो घर है, इससे आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो सीखने मिलेंगी या फिर समझने में मिलेंगी। ये प्यारा सा और सुंदर सा 801 square feet वाला घर जो है आप आज की वीडियो में देखेंगे। अब दोस्तों देखिए, पूरा घर होने के बाद बहुत सारी चीज़ें हमें पता नहीं चलती, परंतु जब घर का काम चल रहा है तो बहुत सारी चीज़ों का आइडिया हम ले सकते हैं। तो चाहे आप अपने मकान का काम शुरू कर रहे हो या फिर आप मकान बनाने के बारे में सोच रहे हो, तो इस वीडियो में बताए हुए पॉइंट जो है आप कंसिडर कर सकते हो। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं, पर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो दोस्तों, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। तो सबसे पहले हम आते हैं पोर्च की तरफ। अब पोर्च का जो साइज है वो है सोलह फीट बाय सात फीट। अब ये जो पोर्च है, यहाँ पर ऊपर की तरफ आप जो है हुक देख सकते हैं। ये मकान मालिक को थोड़ा सा झूला लेने के लिए है, क्योंकि इतना घर बनाने के बाद थोड़ा आराम तो बनता ही है, तो इस वजह से इस हुक का प्रोविजन किया गया है। उसके बाद जब हम अंदर की तरफ आते हैं, जो कि हमारा रूम आ जाता है हॉल। हॉल में आने से पहले हमें जो दरवाजा दिखता है उसका साइज है साढ़े तीन फीट बाय सात फीट। अब जब हम हॉल के अंदर आते हैं तो हॉल का साइज है पंद्रह फीट बाय ग्यारह फीट। अब ये जो हॉल है, ये साइज जो है ये सफिशिएंट हो जाता है। अब यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता देता हूँ। ये जो घर है इसमें स्टेयरकेस नहीं दी गई है, क्योंकि अगर हम इस घर में स्टेयरकेस दे देते तो ऐसे वक्त में इसके square feet जो है वो बढ़ जाते, जिस वजह से अल्टीमेट घर बनाने की लागत बढ़ सकती थी। इस वजह से जब आगे जरूरत होगी तो बाहर से जो है वो जीना प्रोवाइड किया जाएगा। अब हम बात करते हैं जो कोई भी हमारी जो एक्सटर्नल और इंटरनल वॉल्स है उनका साइज क्या है। तो इस घर की सभी वॉल जो है वो छह इंची है, यानी कि आउटर की वॉल हुई या फिर इंटरनल वॉल हुई। आगे चल के आप वीडियो में भी देखेंगे कि वॉल की थिकनेस कितनी है। ये जो हॉल आप देख रहे हैं इसका इंटरनल प्लास्टर जो होगा उसे लाइम फिनिश प्लास्टर किया जाएगा। अब आते हैं अगले रूम की तरफ जो कि है किचन। अब किचन का साइज है तेरह फीट बाय ग्यारह फीट। अब यहाँ पर जब हम किचन की तरफ आते हैं तो किचन की तरफ आप देख सकते हैं कि साउथ साइड में एक जो है, अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ये जो विंडो आप देख रहे हैं इसका साइज है पांच फीट बाय तीन फीट। अब ये जो हॉरिजॉन्टल विंडो किस लिए दी जाती है, क्योंकि नीचे किचन प्लेटफॉर्म आता है तो इस वजह से इस विंडो को आप रेगुलर विंडो की तरह ज्यादा हाइट नहीं दे सकते, इस वजह से सिर्फ तीन फीट दी गई है और जो विड्थ है उसे पांच फीट किया गया है। हालांकि दरवाजे के पास जो है आप एक विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं, परंतु यहाँ पर जरूरत न होने की वजह से यहाँ पर विंडो जो है उसे प्रोवाइड नहीं किया गया है। अब बात करते हैं लॉफ्ट के बारे में। ये जो लॉफ्ट आप एल शेप देख रहे हैं, ये खास करके आपने देखा होगा जहां से आप एंट्री करते हैं उसके ऊपर खास करके ये लॉफ्ट आए हैं और ये एल शेप आए हैं। ये सिर्फ किचन में आपको एल शेप लॉफ्ट जो है उसे प्रोवाइड करना है। किचन में आपको बहुत सारा सामान रखना पड़ता है और ये अगर आपके नजर के सामने आते हैं, अगर ये आप एंट्री करते ही आपके सामने आता है, ऐसे वक्त में दिखने में अच्छा नहीं दिखता। भले आप उसको कवर अप कर देंगे आगे चलकर, पर जो हाइट है वो थोड़ी सी कम दिखाई दे सकती है। तो इस वजह से जहां से आपकी एंट्री है उसके ऊपर आप जो है एल शेप लॉफ्ट प्रोवाइड कीजिए। और हाँ, याद रखिए आपके हॉल में किसी भी प्रकार के लॉफ्ट को आपको प्रोवाइड नहीं करना है, ये दिखने में अच्छा नहीं दिखता। और हम बात करते हैं इस घर की और एक खासियत की। ये घर जो है ये पाइल फाउंडेशन पे किया गया है, क्योंकि यहाँ पर नीचे जो है हार्ड स्ट्राटा नहीं है। और तो और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थ्रू आउट लिंटल जो है उन्हें प्रोवाइड किया गया है, जिससे कि आगे चल के क्रैक डेवलप ना हो। अब आते हैं अगले रूम की तरफ जो कि है बेडरूम। अब बेडरूम जो है अब ये घर जो है ये 2BHK है, तो इसके दोनों बेडरूम का साइज सेम ही है, यानी कि 10 फीट बाय 11 फीट इस घर के दोनों बेडरूम का साइज है। अब अगर हम बात करते हैं इस बेडरूम में जब हम एंट्री करते हैं तो आपने देखा होगा कि आपका लॉफ्ट जो है वो एंट्री करते समय ही है और एक ही लॉफ्ट प्रोवाइड किया गया है जो कि आपके ऊपर की तरफ है। हालांकि कुछ जगह पर ये एक लॉफ्ट जो है उसे भी प्रोवाइड नहीं किया जाता, क्योंकि इसका रीजन ये हो जाता है कि फर्नीचर करते समय थोड़ी बहुत दिक्कत हो जाती है। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस बेडरूम में दो विंडोज का प्रोविजन किया गया है जिनका की साइज है चार बाय चार का, और यहाँ पर खुली जगह होने की वजह से बहुत ही अच्छा खासा वेंटिलेशन जो है इस रूम में आ पाएगा। और यहाँ पर आपने ध्यानपूर्वक अगर देखा होगा कि यहाँ पर डोर फ्रेम आपको नहीं दिखाई देंगी, क्योंकि इसके बेडरूम जो है इनके लिए ग्रेनाइट की डोर फ्रेम लगवाई जाएंगी। अब जब हम आगे बढ़ते हैं तो बीच में ये पैसेज आ जाता है, और ये पैसेज आपको ध्यान में रखना है कि आपके घर का पैसेज जो है इसके लिए आपको बहुत ज्यादा जगह नहीं देनी है, क्योंकि सिर्फ इसका इस्तेमाल आने जाने के लिए या फिर रूम के एंट्रीज के लिए होता है, तो इस वजह से इसके लिए आपको बहुत ज्यादा जगह नहीं वेस्ट करनी है। अब हम आगे देखते हैं जो कि आ जाता है हमारा बाथरूम। साढ़े तीन फीट बाय सात फीट का ये बाथरूम दिया गया है। उसके बाद में जो टॉयलेट है वो साढ़े तीन फीट बाय चार फीट का दिया गया है। तो ये एक सफिशिएंट साइज हो जाता है आपके टॉयलेट बाथरूम के लिए। यहाँ पर ये जो छोटी छोटी खिड़कियां है जिसे कि वेंटिलेटर कहा जाता है, इसका साइज है डेढ़ फीट बाय दो फीट। हालांकि ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो कोई भी आपके बाथरूम होंगे उनके वेंटिलेटर आपको डेढ़ फीट बाय दो फीट से कम नहीं रखने। बहुत से जगह पे एक फीट बाय डेढ़ फीट रखा जाता है और बाथरूम के ऊपर बहुत सारे लोग जो है स्लैब डलवा देते हैं सात फीट हाइट पर। तो ये चॉइस आपके ऊपर डिपेंड करेगा, अगर आपको सही लगता है तो लगा सकते हैं, यहाँ पर ये चीज नहीं की गई है। अब आते हैं अगले रूम की तरफ जो कि अगेन बेडरूम है, जिसका की साइज है दस फीट बाय ग्यारह फीट। अभी इस बेडरूम में भी दो विंडो जो है उन्हें दिया गया है, और जैसे कि मैंने आपसे पहले भी कहा कि लॉफ्ट जो है ऊपर की तरफ है। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉल जो है वो छह इंच आपको क्लियरली दिखाई देंगी। और यहाँ पर जो कॉलम का साइज लिया गया है वो है नौ इंच बाय पंद्रह इंच के जो कॉलम है उन्हें प्रोवाइड किया गया है। अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो पसंद आ गया हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए, और हाँ बहुत ज्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।